अवैध रूप से भारत में घुसने वाली पाकिस्तानी महिला seema haider के बारे में तो आप सभी जानते हैं। वह उत्तर प्रदेश के नोएडा के अपने भारतीय प्रेमी Sachin Meena से शादी करने के लिए सीमा पार आई थी। ISH ने इस बारे में एक video भी जारी किया था। आप इस लिंक पर video दोबारा देख सकते हो। यहाँ उसी पर एक अपडेट है। 8 अप्रैल 2024 को Seema का एक video एक्स पर वायरल हो गया। Video में Seema को संभवित हमले के कारण उसके चेहरे पर चोटों के साथ देखा जा सकता है। वह सूजी हुई आंखों और ऊपरी होंठ पर एक बड़ा घाव के साथ दिखाई दे रही है। Video को पहले एक्स पर शेयर किया गया और फिर अन्य सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर वायरल हुआ। लोगों ने बताया कि Seema के पति Sachin Meena ने उसके साथ मारपीट की। ये अटकलें भी खूब वायरल हुई। क्या आपको लगता है यह सत्य है? यह खबर सच है या नहीं, इसका पता लगाने के लिए कई समाचार एजेंसियों ने deepfake टेस्ट किया। समाचार एजेंसी Republic World ने पाया कि Seema का video deepfake था और इसमें कोई शारीरिक हमला नहीं हुआ था। फिर video वायरल कैसे हुआ? यह एक एडिटेड video था।
Sorry to interrupt you, but just watch me for a bit. Check your mobile. There are so many calls and messages. Come on, check it. Do you see that? Now you know that IPL has ISL interpretation on Star Sports 3. Please do watch and do not forget.
Seema के वकील AP Singh ने कहा कि video फर्जी है और Seema के साथ कभी मारपीट नहीं हुई और वह ठीक है। वकील ने कहा कि video को Artificial Intelligence का उपयोग करके संपादित किया गया था और Seema के खिलाफ पाकिस्तानी यूट्यूबर्स द्वारा पोस्ट किया गया था। पुलिस ने भी पुष्टि की कि Seema के साथ कोई मारपीट नहीं की गई और वह ठीक है। Seema ने भी एक बयान जारी कर स्पष्ट किया है कि वह पूरी तरह से सुरक्षित है और Sachin और उनके बीच कोई समस्या है। उसने रमजान के पवित्र महीने के दौरान अपना फर्जी video साझा करने और गलत सूचना फैलाने के लिए पाकिस्तान सोशल मीडिया की भी आलोचना की। Seema पूरी तरह से सुरक्षित है और वह फिलहाल अपने पति के साथ यूपी में रह रही है। रश्मिका मंदाना जैसी अभिनेत्रियां भी पहले deepfake video का निशाना बन चुकी है। ISH News ने इस बारे में एक video जारी किया था, आप उसे यहाँ पर देख सकते हो।